गुड मॉर्निंग साथियों, एक बार फिर से हम जुड़ चुके हैं आज एक नया वीडियो आपके सामने। जो Compound Interest की सीरीज़ हमारी चल रही थी उसका आज पार्ट टू है। यदि आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करें या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां से आप अपने सेकंड जो फर्स्ट वीडियो है हमारा उसको पहले देखें, उसके बाद आप सेकंड वीडियो का आनंद लें, क्योंकि सारा का सारा कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं हमने फर्स्ट वीडियो में डिस्कस किया है। तो आप प्लीज़ पहले उन वीडियोस को देखें। मेथड वन और मेथड टू, दो मेथड मैंने वहाँ पे सिखा चुका हूँ। आज हम उन्हीं मेथड्स का एप्लीकेशंस देखना स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहला एक क्वेश्चंस मैंने आपके सामने लगाया है, Compound Interest पढ़ रहे हैं, सीआई की बात करेंगे हम सारे के सारे। तो भाई अमाउंट हमसे पूछा गया है, प्रिंसिपल भी पूछा गया है, रेट हमारे पास eleven one by nine percent है और समय लेकिन दो साल का दे रखा है। लेकिन एक छोटी सी गौर करने वाली जो बात हमारे पास है वो CI of second year is what, दूसरे साल का सीआई हमारे पास सत्तर रुपए है। तो इस क्वेश्चन को हम कैसे बना सकते हैं इस चीज का अब क्वेश्चन में ही हम इंटरेस्ट देखेंगे। देखिएगा अब क्या करिए आप, सबसे पहले आप रेट से काम करिए। हमेशा मैंने आपको यही बोला है कि रेट का यूज करते हुए सारे क्वेश्चंस को आसान बनाइए, ठीक है। तो रेट की बात करें हम, ये है eleven one by nine percent. अब जैसे ही ये फ्रैक्शन हमारे पास दिमाग में आया होगा, यदि PERCENTAGE पढ़ा होगा आपने, तो ये फ्रैक्शन आपके माइंड में वन बाय नाइन आया होगा, वन बाय नाइन आया होगा, ठीक है। तो भाई हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर वाले नंबर को प्रिंसिपल मान लें। क्यों? क्योंकि हमें प्रिंसिपल नहीं पता, तो प्रिंसिपल अज्यूम कर लेते हैं। <clears throat> तो प्रिंसिपल हम अज्यूम क्या करेंगे उसको जरा ध्यान से सुनना। तो मैंने प्रिंसिपल मान लो नाइन यूनिट ले लिया, समय कितना है बच्चे, दो साल। तो हमेशा ध्यान रखो जो प्रिंसिपल आपके पास दे रखा है इस प्रिंसिपल को नाइन की पावर टू ले लो, दैट इज व्हाट 81। मैंने सपोज कर लिया लेट द प्रिंसिपल इज 81। मेरे हिसाब से जो प्रिंसिपल है वो मैंने मान लिया, वो कितना मान लिया, 81, इक्यासी रुपये मान लिया। अब मैं इस इक्यासी रुपये पे यदि वही रेट लगाना चालू करूं जो क्वेश्चन हमसे लगवाना चाहता है इलेवन वन बाई नाइन परसेंट, तो देखो ये क्वेश्चन कुछ ऐसे जाएगा। दो साल का केस बनेगा तो भाई पहले साल भी आपके पास वन बाई नाइन रेट लगेगी, इसका मतलब इंटरेस्ट कितना आएगा, नाइन रुपीज। ऐसी दूसरे साल फिर से वही रेट लगेगी तो हमारे पास फिर से वही इंटरेस्ट आएगा कितना, one by nine, that is what, nine आएगा, ठीक है। अब उसके बाद इस इंटरेस्ट पे फर्दर इंटरेस्ट लगेगा, वो कौन सा इंटरेस्ट लगेगा, इलेवन वन बाई नाइन परसेंट लगेगा। तो यहाँ पे जो इंटरेस्ट निकल के आएगा वो कितना आएगा, सिर्फ वन।
Is it clear? फिर से समझ लीजिए, 81 हमने प्रिंसिपल मान लिया, इस प्रिंसिपल का वन बाई नाइन लगाया तो 9 आपके पास फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट हो गया। सेकेंड ईयर में फिर से हमने वही वन बाई नाइन लगाया तो इंटरेस्ट फिर से 9 आ गया। अब 9 का फिर से वही इलेवन वन बाई नाइन परसेंट निकालेंगे तो कितना मिलेगा सर? 1 मिलेगा। ठीक है, 1 मिलेगा। अब उसके बाद यदि हम बात करें तो देखो, अब उसके बाद हमारे क्वेश्चन ने क्या डेटा दे रखा है, हमारे क्वेश्चन ने Compound Interest सेकंड ईयर का दे रखा है। तो मैं आपसे बोलूं ये जो 9 है, ये 9 कौन से साल का इंटरेस्ट है, तो आप बोलोगे सर पहले साल का। यदि हम 9 और 1 को यदि जोड़ दें तो टोटल मिला के मिलता है बेटा 10। तो मैं आपसे बोलूं ये 10 यूनिट जो डेटा है वो कितने साल का इंटरेस्ट है, तो आप बोलेंगे सर दूसरे साल का इंटरेस्ट है, टोटल 2 साल का नहीं है, only 2 years, second years. तो हमारे पास यही इंटरेस्ट हमारे क्वेश्चन ने एक्चुअल में कितना दे रखा है, तो मैं बोलूंगा 10 यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन ने 70 दे रखी है, तो 10 की वैल्यू यदि 70 है तो मेरे प्यारे बच्चे एक की वैल्यू कितनी होगी, तो आपका जवाब होगा कितनी होगी, 7 होगी। एक की वैल्यू कितनी होगी, 7 होगी। तो एक की वैल्यू 7 होगी। तो मेरे क्वेश्चन ने सबसे पहला आंसर प्रिंसिपल और अमाउंट पूछा है, तो मैंने प्रिंसिपल अज्यूम कर रखा है, तो मैं 81 यूनिट की वैल्यू डायरेक्टली 7 गुना कर दूं तो ये हो गया 567। पहला आंसर आपकी नज़रों के सामने आ चुका है। दूसरा आंसर यदि निकालने की कोशिश करें तो क्या बनेगा, देखिए आपके सामने दूसरा आंसर अमाउंट का है। अमाउंट इज इक्वल टू होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, और इंटरेस्ट CI चल रहा है। तो बेटा प्रिंसिपल तो 81 बनाया, और यदि Compound Interest की बात करें तो 9, 9 18 और 1 कितना हो गया 19, तो टोटल 19 आपके पास इंटरेस्ट हो गया। दोनों को जोड़ दें तो कितना हो गया बेटा 100 यूनिट आपके पास हो गया। तो जो प्रिंसिपल आपने निकाला उसका जो अमाउंट बन रहा है वो हो 100 यूनिट है। तो 100 का यदि 7 टाइम कर दें तो कितना हो जाता है बेटा 700। तो ये लो भैया दूसरा आंसर भी आपके सामने आ चुका है और दोनों क्वेश्चंस आपके आसानी से बना दिए गए हैं। ठीक है, सारे बच्चों को सारा आइडिया क्लियर है कि नहीं, कोई दिक्कत किसी को भी? देखिए बहुत चीज़ें आसान हैं, आपको उन चीज़ों पर प्रैक्टिस करना है। कमांड जितनी ज़्यादा आप करेंगे क्वेश्चंस के साथ उतने ज़्यादा से अच्छे से वो क्वेश्चंस समझ आ रहे होंगे। ठीक है ना, ये बात की आप बहुत अच्छे से चर्चा कर लें। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं और आगे और जानते हैं हमारे पास क्या इसमें नया है, क्या इसमें नया है और कैसे हम इस क्वेश्चन को आसान बना सकते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं थोड़ा सा और आगे और अगला क्वेश्चन आपके सामने लगा देते हैं। जब तक आप क्वेश्चन पे प्रयास करिए और चीज़ों को समझने का प्रयास भी करते रहिए। ठीक है, हटा दें क्वेश्चन को पूरा का पूरा, कोई दिक्कत नहीं है किसी बच्चे को, हटा देते हैं। चलिए बहुत ध्यान से आप प्रैक्टिस करिए। अगला क्वेश्चन बस थोड़ी सी देर में।
चलो भाई देखो यार अगला क्वेश्चन क्या है। प्रिंसिपल हमें फिर से निकालना है, रेट लेकिन इस बार पंद्रह परसेंट है, समय आपके पास वही दो साल है, लेकिन सी I S I का डिफरेंस हमारे क्वेश्चन ने दो रुपये सत्तर पैसे दे रखा है और सी आई फिर से हमसे पूछा गया है। दो बातें फिर से हमारे क्वेश्चन ने पूछी हैं, ठीक है। बहुत ध्यान से बनाने का प्रयास करिए, चीज़ें आसान हैं लेकिन आपके पास यदि कॉन्सेप्ट की कमी है तो ये क्वेश्चंस आपके लिए डिफ़िकल्ट हो सकते हैं। ये रहा क्वेश्चन और आपका रहा timer start, please do fast. जल्दी से आप अपने आंसर्स बताइए, जितना जल्दी आप प्रयास करेंगे उतने बढ़िया से आपके क्वेश्चंस बन रहे होंगे। जल्दी बताइए। चलिए तो फटाफट स्टार्ट करते हैं, हम लोग इस क्वेश्चन को बनाना चालू करते हैं, ठीक है। तो फिर से हमारे पास देखो रेट दे रखी है पंद्रह परसेंट, उस पंद्रह परसेंट की हेल्प से ही हम आंसर लगाएंगे। पंद्रह परसेंट का यदि फ्रैक्शन भी आपसे पूछा जाए तो भाई रेट यदि पंद्रह परसेंट है तो पंद्रह परसेंट का फ्रैक्शन यदि आपको याद ना हो तो मैं बता दूं थ्री बाई ट्वेंटी होता है, क्योंकि वन बाई फाइव आपको मालूम होना चाहिए। वन बाई फाइव आपके पास कितना होता है बच्चे, पाँच परसेंट होता है, वन बाई ट्वेंटी सॉरी पाँच परसेंट होता है, पाँच का तीन गुना पंद्रह होता है। तो आप इस क्वेश्चन को ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है। अगली बात यदि हम सुनने का प्रयास करें तो बेटा ये है principal, this is what principal. तो इस प्रिंसिपल का पंद्रह परसेंट यदि हम निकालेंगे तो अमाउंट हमको मिल जाएगा कितना, तेईस। लेकिन वो एक साल की कहानी चलने लग रही है। कितने साल की कहानी चल रही है, एक साल की कहानी चल रही है। तो भाई मेरे को बताओ यदि हम प्रिंसिपल की बात करें तो भाई प्रिंसिपल के हिसाब से हमें सी I S I का डिफरेंस निकालना है। तो सी I S I का डिफरेंस यदि हम निकालने की बात कर रहे हैं तो हम दो साल का समय देख पा रहे हैं, तो क्यों ना हम इस ट्वेंटी का स्क्वायर लगा लें। और ट्वेंटी का स्क्वायर आप सारे बच्चों को पता होगा चार सौ होता है। तो मैंने let the principal is what four hundred. तो इसी चार सौ रुपये को लेके चले हम और दो भाग में यदि हम इस पैसे को बांट दें कि पहले और दूसरे साल में इंटरेस्ट क्या क्या मिला होगा। भैया पहली वीडियो यदि नहीं देखी, मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, यदि आप बीच में भी एंट्री कर रहे हो यदि वीडियो के, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ पहला वीडियो ज़रूर देखें, अदरवाइज़ ये दूसरा वीडियो आपको समझ नहीं आने वाला। ये मेथड्स क्या चल रहे हैं ये सारी चर्चा मैं पहले वीडियो में कर चुका हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ का मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आग्रह कर रहा हूँ कि आप प्लीज़ यदि चीज़ें अच्छे से सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ सीक्वेंस से जाना स्टार्ट करिए, जिससे आपको फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। चलो अब हमने देखा भाई इस नंबर का पंद्रह परसेंट और इस नंबर का भी पंद्रह परसेंट, तो तीन बटा बीस निकालेंगे इसका, तो पंद्रह चौको साठ, मतलब आपके पास सिक्सटी यहाँ हो गया, सही है। ऐसे आपके पास साठ यहाँ हो गया और इसका इससे फिर से वही पंद्रह परसेंट रेट लगा के यदि हम निकालें तो पंद्रह छक नब्बे होता है, इसका मतलब नौ रुपये और मिल जाएंगे। तो मैंने फटाफट अपने पास जो चीज़ ज़रूरत थी मैंने वो लगा ली। अब मुझे बताओ यहाँ पे यदि मैं आपसे क्वेश्चन पूछता कि 60 और 60 को यदि हम ऐड कर दें तो 120 मिलेगा, तो ये 120 इंटरेस्ट किसका है? तो आप बोलेंगे सर पहले और दूसरे साल का है, लेकिन ये ऐसा ही है क्योंकि प्रिंसिपल पे कैलकुलेट किया गया इंटरेस्ट हमेशा simple interest कहलाता है, ये सारे बच्चों को पता होना चाहिए बात, सही है। अगली बात, यदि हम 9 की बात करें तो 9 क्या है भाई? तो 9 आपके पास ये एक बात ध्यान रख लें, ये 9 जो है ये सी I S I का डिफरेंस कहलाता है, what we called C I S I का डिफरेंस बोलेंगे। तो मुझे इसी यूनिट की वैल्यू चाहिए थी क्योंकि मेरे पास रियल डेटा इसका मालूम है। तो भाई मेरे पास सी आई और एस आई का डिफरेंस की as a unit, as a unit nine unit है और 9 की वैल्यू दो रुपये सत्तर पैसे है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीस पैसा। और एक यूनिट की वैल्यू यदि तीस पैसा हो गई तो क्वेश्चन ने क्या पूछा है, क्वेश्चन ने पूछा सबसे पहले प्रिंसिपल। तो बेटा प्रिंसिपल तुमने कितना माना था, प्रिंसिपल हमने माना था बेटा 400 यूनिट, तो 400 का बेटा 30 गुना कर लो, पॉइंट थर्टी टाइम, राइट। तो चार तिया बारह मतलब एक सौ बीस रुपये आपके पास ये मिल गया। यदि हम दूसरा निकालना चाहते हैं क्या, सी आई निकालना है, सिंपली सी आई निकालना बेटा, सी आई निकालना है तो देखो 60 दूना 120 और 9 कितने हो गए एक सौ उनतीस, एक सौ उनतीस का बेटा point three time, point three time, तो भाई मल्टीप्लाई कर लो तो नौ तिया सत्ताईस, सात हो गया, राइट, दो कैरी हो गई, फिर उसके बाद तीन दूना छः और दो आठ हो गया, फिर से अब यहाँ पे तीन एकम तीन, तो थर्टी एट पॉइंट सेवन आपके पास ये आंसर आ गया और दूसरा आंसर आप ऑलरेडी पहले निकाल चुके थे। तो होप सो सारा क्वेश्चन आपके दिमाग में बैठ गया होगा। नहीं समझ आया दोबारा वीडियो को रिवाइंड करिए, एक एक बात को बहुत ध्यान से सुनिए और आपको इन वीडियोस को बार-बार देखने का प्रयास करना है। जितना ज़्यादा आप इन वीडियो को देखेंगे उतने ज़्यादा आपके ये यहाँ पे प्रिंट हो रहे होंगे, ठीक है।
चलो बढ़ते हैं आगे, एक और एग्जाम्पल से जुड़ने का प्रयास करते हैं। क्या हमारे पास इसमें नया और छुपा हुआ है। चलते रहिए, धीरे धीरे आपके पास वीडियोस के नंबर ऑफ पार्ट्स आते रहेंगे, बस आपको जुड़े रहना है, ठीक है, और पूरा ज्ञान लेके जाना है, पूरा ज्ञान सीख के जाना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे जुड़ने का प्रयास करते हैं, हटाते हैं इसको भी, स्क्रीनशॉट बनाना है तो आप बना सकते हो। नेक्स्ट, जल्दी से बताओ भाई क्या इसका राइट आंसर है, और कृपया करके वीडियो को बार बार पॉज करें और सॉल्यूशन बनाने का प्रयास करें, ठीक है ना। सॉल्यूशन बनाते रहें, फिर उसके बाद मेरा वीडियो देखें, आगे रेज्यूम करें, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी निगाहों के सामने हम फिर से लगाने स्टार्ट कर रहे हैं और ये रहा प्रिंसिपल हमारे पास इस बार अठारह हजार दे रखा है बेटा, ठीक है बात। रेट हमारी जो चल रही है वो सोलह दो बटा तीन प्रतिशत है, बहुत बढ़िया। समय थोड़ा सा उलझा है, एक साल तिहत्तर दिनों का है, ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन आ गया है। और बेटा सीआई भी हम सीआई ही निकालना है इसमें, तो एक ही चीज पूछी है, देख लो भाई कितना छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन ये एक जो टाइम है ना, ये कई सारे बच्चों की मुसीबत बन सकता है। ये मुसीबत हंड्रेड परसेंट बन सकता है यदि आपने चीज़ों को कॉन्सेप्चुअली बहुत अच्छे से नहीं समझाया तो, ठीक है। चलो सुनो भाई, बनाने का प्रयास करते हैं। मैं तो भैया हर क्वेश्चन रेट से तोड़ूंगा, मैं हर एक क्वेश्चन रेट से तोड़ना जानता हूं, तो मैं रेट से ही तोड़ूंगा इस क्वेश्चन को भी। सुनिए बहुत ध्यान से, क्योंकि प्रिंसिपल भलाई दे रखा है, लेकिन हमें फर्क नहीं पड़ता सर, हम तो हमेशा रेट से जाएंगे। रेट से क्वेश्चन को बनाना थोड़ा सा आसान होता है, बाकी बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियोस आपको मिल जाएंगे सेम क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले, अलग-अलग तरीके से समझाए गए हैं, लेकिन हम यहाँ पे जो सीख रहे हैं वीडियोस के माध्यम से वो बेस्ट तरीका सीख रहे हैं जिसमें हमें टाइम कम लगेगा और सटीक भी रहेगा वो हर एक स्टूडेंट के लिए। तो हम इसकी बात करें तो इस नंबर का फ्रैक्शन वन बटा सिक्स होता है, ये बात सबको मालूम होगी। लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, ट्री बनाने से पहले एक सावधानी रखना है। जब भी ऐसा कोई टाइम आ जाए फ्रैक्शन वाला, जब भी ऐसा कोई फ्रैक्शन वाला टाइम आ जाए तो आप इस टाइम को थोड़ा सा अंदाजा बैठा के काम करेंगे। क्या इस फ्रैक्शन वाले टाइम को हमेशा अप्रॉक्सीमेटली आगे वाला टाइम बनाएं। जैसे लिखा है एक साल तिहत्तर दिन, तो बेटा मैं इसको मान लेता हूं ये दो साल के बराबर है, ये सपोज करके चल रहा हूं। यदि मेरे पास फॉर एग्जाम्पल, समझना ध्यान से, लिखा होता तीन साल छह महीने, साढ़े तीन साल, तो आप इसको फ्रैक्शन में मत लिखना, आप ये समझ लेना ये चार साल के बराबर है अप्रोक्सीमेट।
मतलब हमेशा और हमेशा जब भी फ्रैक्शन वाला टाइम आपके पास आ जाए तो आप हमेशा और हमेशा आगे वाले नंबर से उस नंबर को स्वैप कराइए। ये मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूं, ठीक है। सुनिए बहुत ध्यान से। अब क्या करना है, मैंने देखा कि भाई मेरा टाइम कितना था, इतना, तो मैंने उसको दो बना लिया। तो बेटा इस नंबर को दो की पावर चढ़ा दो, छह की पावर दो, तो ये हो गया छत्तीस। तो मैं let the principal is what thirty six. वैसे प्रिंसिपल दे रखा है, हम इसको बाद में कंपेयर कर लेंगे, बाद में हम इस नंबर को कंपेयर कर लेंगे, क्योंकि छत्तीस का पांच गुना कहीं ना कहीं पांच सौ गुना बन जाएगा, वो आपके पास आंसर आसानी से निकल जाएगा, ठीक है। चलो सुनो क्या करते हैं, सुनिए बहुत ध्यान से। आप क्या करो, इस छत्तीस को लेके चलो, प्रिंसिपल लेके चलो, ठीक है। अब इस पे लगाओ दो साल का rate, first year second year. तो इस नंबर का वन सिक्स निकालेंगे तो कितना मिलेगा, छः। इस नंबर का फिर से वन सिक्स निकालेंगे कितना मिलेगा, छः। और इस नंबर का फिर से वन सिक्स निकालेंगे कितना मिलेगा, वन। समझ गए? बोलो भाई, इतनी बात में कोई दिक्कत किसी भी बच्चे को आई हो तो प्लीज टेल मी, कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं। देखिए मैं आपको बताऊं, कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर दें, और वीडियो कैसा लग रहा है इसका रिव्यू भी ज़रूर इसी कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, सुनिए बहुत ध्यान से, एक बात बहुत ध्यान से सुनो। फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट कंप्लीट है, ये रहा सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट जो कि है बेटा व्हाट सेवन। लेकिन मेरे क्वेश्चन का इंटरेस्ट कितने साल का चाहिए, एक साल प्लस तिहत्तर दिन। सुनो बहुत ध्यान से, यही क्वेश्चन बस यहीं पे लाके ट्विस्ट आपके सामने खत्म करेगा। तो एक साल का इंटरेस्ट तो छह है, ये बात छह है प्लस, लेकिन तिहत्तर दिन, तो मेरे प्यारे बच्चे ये दूसरा साल है, इस दूसरे साल का पूरे दिनों का इंटरेस्ट नहीं चाहिए। अब आपको पता है जो साल होता है उसको हम तीन सौ पैंसठ दिन के बराबर लिख सकते हैं। एक साल बराबर तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, ये सारे बच्चों को पता होगा। तो मुझे बताओ ये जो इंटरेस्ट लिखा है ये तीन सौ पैंसठ दिन का इंटरेस्ट है कि नहीं? अब तीन सौ पैंसठ दिनों में यदि सात रुपये इंटरेस्ट निकलता है तो मैं बोलूं सिर्फ तिहत्तर दिन का इंटरेस्ट चाहिए, तो तिहत्तर दिन का इंटरेस्ट कितना? तो आप बोलोगे सर तिहत्तर दिनों का इंटरेस्ट यदि आपको निकलना है तो सात, इसको एक दिन का इंटरेस्ट निकालने के लिए डिवाइड कर दो और इसको तिहत्तर से गुना कर दो। दिख रहा है सारे बच्चों को? बिल्कुल दिख रहा है। आप क्या करो, इसको सिंप्लीफाई कर लो, ये याद रख लो बेटा ये इस नंबर का पांच गुना होता है, पांच से इस नंबर को काट दो तो पांच से एक बार और दो बज गया पांच चौक बीस, मतलब वन पॉइंट फोर आएगा। तो हमने इस नंबर को 1.4 और लगा दिया, तो टोटल मिला दें प्यारे बच्चे तो ये नंबर कितना हो गया 7.4, 7.4। तो भाई एक साल का जो इंटरेस्ट निकल के आया वो 7.4 यूनिट निकल के आया।
क्या निकल के आया? यूनिट निकल के आया। तो आपको ये बात ध्यान रखना, ये यूनिट में वैल्यू है, हमें एक्चुअल आंसर चाहिए। तो मुझे बताओ ये इस नंबर का कितना है? तो आप बोलोगे सर ये इस नंबर का 500 गुना है, क्योंकि प्रिंसिपल मैंने अज्यूम किया और क्वेश्चन ने प्रिंसिपल ऑलरेडी दे रखा था, तो ये नंबर 500 गुना है, तो ऑब्वियस सी बात है ये नंबर भी हमको 500 गुना बढ़ाने के बाद ऑप्शन से आंसर टिक करना पड़ेगा। तो भाई 500 गुना यदि हम कर दें तो दो जीरो तो बार बहुत लग जाएंगे। अब पाँच चौक बीस हो गया, फिर से दो करी पाँच सात पैंतीस और दो सैंतीस हो गया, लेकिन एक पॉइंट हटाना है तो आपके पास एक जीरो उड़ा दो, तो आपके पास इसका राइट आंसर जो निकल के आने लग रहा है वो कितना हो गया, 3700। लो भाई क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इसी क्वेश्चन को बनाने के किताबों में एक दो तरीके और हैं, आप उन तरीके को भी फॉलो कर सकते हो, या फिर जो मैंने तरीका आपको सिखाया ये सबसे बेस्ट तरीका आपके सामने निकल के आ सकता है। अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए सबसे अच्छा तरीका यही है। जो मैं सीरीज में स्टार्टिंग पहली वीडियो में फिर से बोल रहा हूँ, पहली वीडियो में जो बात मैंने आपको सिखाई है उन्हीं बातों पे मैं बिल्कुल अंत तक बना रहूँगा और धीरे धीरे उन चीज़ों को सिखाते रहूँगा आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने लगाते हैं, बहुत जोरदार क्वेश्चन होगा, एक और क्वेश्चन से हम जोड़ने का प्रयास करते हैं, ठीक है। चलो पहले मैं क्वेश्चन लिख देता हूं, जब तक आप सॉल्व करिएगा मैं बाकी चीजें हटा दूंगा यहां से। बहुत आसान है चीजें भाई, मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां से हम 100% स्कोर भी जनरेट कर सकते हैं और चीजें बहुत आसान भी हैं, ऐसा नहीं कि बहुत डिफिकल्ट है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन अब आने वाला है भाई। एक कॉन्सेप्ट और सिखा के जा रहा हूं मैं आपको। हाँ ये रहा, प्रिंसिपल आपके पास है 8000। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यानपूर्वक आप नोट करना। रेट हमारे पास 20% पर एनम है, पीए का मतलब पर एनम। समय आपके पास एक साल है। कुछ चेहरे खुशी से जगमगा गए होंगे। पता करना है find C I minus S I if rate is compounded. ये थोड़ा सा दिक्कत वाला हो गया, क्वार्टरली, what quarterly, और कुछ तो नहीं दे रखा है, बस इतना ही दे रखा है बच्चे। चलो बताओ भाई, क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, बताइए जल्दी से क्या आंसर है इसका। प्लीज do fast, practice करिए।
बोलिए भाई, ये भी हटा देते हैं। सबसे पहला हमने जो चेंज देखा, वो चेंज हमने जो देखा वो था हमारे पास किसका, रेट का, सॉरी टाइम का। अब हम जो चेंज देख रहे हैं वो किसका देख रहे हैं, रेट का, ठीक है ना। अब वो रेट का हम कॉन्सेप्ट और देख लेते हैं। चलिए, आपने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया होगा जैसा कि टाइम आपको मिला था। चलिए जल्दी से हम इस क्वेश्चन को अब उड़ाने का काम करते हैं। देखिए यार, ये जब वर्ड लिखा हो क्वार्टरली या फिर हाफ ईयरली, बस दो ही बातें आपको बहुत अच्छे से समझना है। तो मुझे एक छोटी सी बात आपकी तरफ से बता दीजिए, क्या छोटे छोटे दो क्वेश्चन हैं कि जो वन क्वार्टर है, वन क्वार्टर है, ठीक है, ये कितने मंथ को रिप्रेजेंट करता है? बोलो भाई, कितने मंथ को रिप्रेजेंट करता है? तो आपका जवाब होगा थ्री मंथ, ठीक है, तीन मंथ। तो मुझे बताओ एक साल में, एक साल में कितने क्वार्टर बनेंगे? एक साल में कितने क्वार्टर बनेंगे? तो भैया बारह आपके पास महीने होते हैं एक साल में, और तीन महीने को तुम एक क्वार्टर बोल रहे हो, इसका मतलब कितने बनना चाहिए? चार क्वार्टर बनना चाहिए। भैया एक क्वार्टर यदि तीन महीने का है तो एक साल में बनने चाहिए चार क्वार्टर। तो बस यही क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है। अच्छा, इसी में यदि हाफ ईयरली का केस आ जाए तो आपको पता है जो एक हाफ ईयर होता है वो छः महीने के बराबर होता है। एक हाफ ईयर छः महीने के बराबर होता है। तो मुझे बताओ एक साल में हाफ ईयर कितने होंगे? दो हाफ ईयर बन जाएंगे। बस यही तो कॉन्सेप्ट जानना होता है। तो अब मुझे बताओ, यदि हमारे पास रेट को कंपाउंड किया गया है क्वार्टरली बेसिस में, यदि क्वार्टरली बेसिस पे कंपाउंड किया है तो रेट तो हमारे पास दे रखी है वो पर एनम है। तो इस पर एनम को यदि हम क्वार्टर में चेंज करें तो 20% को यदि हम डिवाइड कर दें, क्योंकि एक साल में क्वार्टर होते हैं चार, तो आपके पास रेट हो जाएगी पाँच परसेंट पर क्वार्टर। लो भाई, पहला चेंज, रेट को कैसे चेंज करना ये सीख लिया आपने। समय, टाइम की बात करें तो भैया एक साल है तो भाई इसको भी क्वार्टर में चेंज करो तो टाइम हो जाएगा चार क्वार्टर।
क्वेश्चन वही बन गया जो क्वेश्चन अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया। अब हमें क्या करना है कि कोई प्रिंसिपल आपके पास है आठ हज़ार रुपये, जिस पे पाँच परसेंट के हिसाब से चार क्वार्टर में कितना इंटरेस्ट आएगा, और इंटरेस्ट इस बार हमारा सी I S I का डिफरेंस है। फिर से हम वही ट्री मेथड लगाने वाले हैं। तो हमने क्या किया, इस आठ हज़ार को उठाया। अब आप सोच रहे होगे सर आठ हज़ार हम सीधा क्यों उठा रहे हैं इस बार? इस बार मैं आठ हज़ार को डायरेक्टली लेके चल रहा हूं प्रिंसिपल, क्योंकि देखो यदि हम चार क्वार्टर की बात करें तो हमारे पास टाइम चार यूनिट है, तो पावर चार चढ़ाना पड़ेगी। तो पावर जब चार चढ़ाओगे तो भैया समय ज़्यादा लग जाएगा, मतलब नंबर काफ़ी बड़ा आ जाएगा। तो हम अल्टीमेटली अननेसेसरी नंबर को बड़ा करने की बजाय सीधे सीधे नंबर पे काम करना चालू कर रहे हैं। ठीक है बात समझ रहे हो बात को कि नहीं है? तो सुनो भाई, अब इस पे हम पहले क्वार्टर में कितना इंटरेस्ट आएगा, दूसरे क्वार्टर में कितना इंटरेस्ट आएगा, तीसरे क्वार्टर में कितना इंटरेस्ट आएगा और चौथे क्वार्टर में कितना इंटरेस्ट आएगा। अब ये सीधा कैलकुलेट करें, ये सारा क्वेश्चन क्वार्टर के बेसिस पे हो गया। ठीक है बात, चलो स्टार्ट करें। कॉन्सेप्ट सारा क्लियर है, बस दो ही लाइनें मैंने आपको कॉन्सेप्ट में समझाई हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो किसका, आठ हजार का पाँच परसेंट, आठ हजार का पाँच परसेंट, तो आठ पाँच चालीस मतलब चार सौ रुपये। पहले क्वार्टर में चार सौ का इंटरेस्ट आया। दूसरे क्वार्टर में फिर से पाँच परसेंट, तो फिर से क्या आया, फिर से चार सौ आया। लेकिन आपको पता है केस कौन सा है सर, केस सीआई का है, कंपाउंडेड क्वार्टरली है। तो भाई सीआई का है तो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट भी निकालना पड़ेगा। तो भाई चार सौ का फिर से पाँच परसेंट, तो चार पाँच बीस, इसका मतलब बीस रुपये और आएगा जो कि दूसरे क्वार्टर में जुड़ेगा। तीसरे क्वार्टर में चलो फिर से पाँच परसेंट लगा दो तो भैया चार सौ फिर से आ गया। लेकिन पहले दो क्वार्टर में चार सौ, चार सौ और बीस, तो टोटल मिला के पहले दो क्वार्टर की यदि हम बात करें तो हमने टोटल मिला के कितना इंटरेस्ट गेन कर लिया, आठ सौ बीस रुपए। अब आठ सौ बीस रुपए का कितना परसेंट, आठ सौ बीस का सर पाँच परसेंट, तो पाँच परसेंट का मतलब एक बटा बीस होता है। इसका मतलब ये बात कितनी होगी, इकतालीस। ये पहले दो क्वार्टर का इंटरेस्ट आ गया। अब अगले चौथे क्वार्टर में चले तो फिर से प्रिंसिपल का तो चार सौ फिक्स है। अब पहले तीन क्वार्टर का, ये वाले तीन क्वार्टर, ये स्टार्टिंग वाले, तो मेरे को बताओ यदि आठ सौ बीस यहां तक हो गया, चार सौ इकतालीस और जोड़ दें, मैं सीधा यहीं कर रहा हूं, तो ये हो जाएगा बेटा कितना, आठ चार बारह, बारह सौ इकसठ रुपए। अब इस बारह सौ इकसठ रुपए का, अब यहां लिख दूं क्या, दिख रहा है क्या, हाँ चलो, ये बारह सौ इकसठ रुपए हैं और इसका तीन साल का, एक दो और तीन, ये क्वार्टर है, आप साल बोल लें कुछ भी बोल लें, इसका कितना निकालना है, पाँच परसेंट मतलब एक बटा बीस, और एक बटा बीस मतलब कितना हो गया, चार दो छः बारह, दो तिया छः और दो पाँच दस, जीरो पाँच, सिक्सटी थ्री पॉइंट जीरो फाइव आपके पास ये आ गई। तो इस नंबर को उठा के हमने यहाँ चिपका दिया।
लास्ट लाइन पढ़ लो भाई। क्वेश्चन ने क्या पूछा था? क्वेश्चन ने बस पूछा है आपसे कि भैया सी I S I का डिफरेंस कितना, तो आपको पता है पहली लाइन जो लिखी हुई है this is what, this is called simple interest, and second line की यदि हम बात करें this is called C I और एस आई का डिफरेंस। तो आप मुझे बताइए यदि हम इन सबको ऐड कर दें तो कितना हो जाएगा? तो ये बन जाएगा भैया एक सौ चौबीस दशमलव जीरो पाँच आंसर। ठीक है, समझ गए सभी लोग? तो चीज़ें बहुत आसान है। देखो यार, मैं आपको बता दूं, हर एक कॉन्सेप्ट अपने आप में कंप्लीट है, अपने आप में इंपॉर्टेंट है। बस आपको शर्त ये है कि आपको हर एक कॉन्सेप्ट को बार-बार नंबर ऑफ क्वेश्चंस के साथ रिवाइज करके प्रैक्टिस करना है। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करते रहेंगे उतने बढ़िया से ये कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में उतर रहे होंगे। ठीक है, चलिए फिर आज के लिए हम आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। लेकिन आप इस वीडियो को कम से कम दो से तीन बार देखें, वीडियो को पॉज करते हुए देखें, मत नॉन स्टॉप देखें। आप चार दिन में देखें इस वीडियो को, लेकिन हर कॉन्सेप्ट को बहुत बारीकी से देखें, क्योंकि अननेसरी टाइम ख़राब करेंगे और वीडियो में मज़ा नहीं आएगा तो फिर अननेसरी आप डिस्ट्रैक्ट होंगे वीडियो से। ठीक है, तो बहुत शानदार तरीके से आपको आगे बढ़ना है। वीडियो में मज़ा आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए। पहली बार वीडियो से जुड़े हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और जुड़े रहिए मेरे साथ OnlyEducationHub प्लेटफॉर्म पे। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। और भी इसकी सीरीज़ आएगी, अभी चैप्टर ख़त्म नहीं हुआ है, बहुत लंबा सीरीज़ चलेगा। आपको बस बने रहना है और जुड़े रहना है इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। Thank you so much.